अगर मैं आपसे पूछूं कि एक आइडियल कप्तान कैसा होना चाहिए तो आप कहेंगे जाहिर सी बात है जो भी कप्तान अपनी टीम को जीत दिला सके वही एक आइडियल कप्तान होगा। और अगर मैं आपसे कुछ कप्तानों के नाम पूछूं जो कि आपके हिसाब से आइडियल हैं तो आप किसका नाम लेंगे? रिकी पॉन्टिंग का नाम आप ले सकते हैं, एमएसधोनी का नाम ले सकते हैं, या ज्यादा से ज्यादा आप rohitsharma और viratkohli का नाम ले सकते हैं। अब इसके अलावा भी आप बहुत सारे नाम ले सकते हैं जिन्होंने क्रिकेट में खुद को एज अ कप्तान एस्टेब्लिश किया है। लेकिन अगर आप इस समय Ranji trophy देख रहे हैं तो फिर आपके मन में एक नाम जरूर आएगा और वो नाम है R Sai Kishore का। अब जो लोग नहीं जानते और जो लोग सोच रहे हैं कि भला ये R Sai Kishore कौन है, तो चलिए मैं आपको बता दूं कि Tamil Nadu का ये खिलाड़ी जब Mumbai के अगेंस्ट सेमीफाइनल मुकाबला खेलने उतरा तो बड़े से बड़े क्रिकेटर्स के पास इनकी गेंदबाजी का जवाब नहीं था। अब जब Mumbai और Tamil Nadu के बीच सेमीफाइनल मुकाबले की शुरुआत हुई तो सबके हॉट फेवरेट्स थी Mumbai की टीम, और आखिर क्यों ना हो, इस पूरे टूर्नामेंट में Mumbai की टीम सिर्फ एक मैच हारी। इसके बाद Mumbai की टीम में एक से बढ़कर एक वर्ल्ड क्लास क्रिकेटर्स थे, चाहे आप ajinkya rahane की बात कर लें, prithvi Shaw की बात करें, shreyasiyer की बात करें या फिर shardulthakur की बात करें। जब इतने इंटरनेशनल लेवल के क्रिकेटर्स आपकी टीम में होते हैं तो हर मुकाबला आप एज अ फेवरेट्स ही स्टार्ट करते हैं। लेकिन जब इन सभी खिलाड़ियों के सामने Sai Kishore आए तो उनकी गेंदबाजी का किसी भी खिलाड़ी के पास कोई जवाब नहीं था। और अब तक खेले गए इस मुकाबले की बात करें तो Mumbai की टीम के 8 विकेट गिर चुके हैं, जिसमें से 6 विकेट चटकाए हैं R Sai Kishore ने। अब सवाल ये उठता है कि क्या Sai Kishore सिर्फ सेमीफाइनल मुकाबले में चल रहे हैं? इससे पहले क्वार्टर फाइनल मुकाबला खेला गया Tamil Nadu और saurashtra के बीच, और saurashtra वही टीम है जो कि इस टूर्नामेंट की डिफेंडिंग चैंपियंस है। saurashtra के अगेंस्ट Sai Kishore ने साबित कर दिया क्यों उनका नाम एक आइडियल कैप्टन की लिस्ट में डाला जाना चाहिए। सबसे पहले गेंदबाजी की बात करें तो Sai Kishore ने पहले 5 विकेट चटकाए फर्स्ट इनिंग्स में, 4 विकेट चटकाए सेकंड इनिंग्स में, और जब बल्ले से उन्हें मौका मिला तो वहां भी उन्होंने 60 रनों की पारी खेली और इसी की मदद से Tamil Nadu की टीम सेमीफाइनल तक पहुंची। और सिर्फ नॉकआउट्स की भी बात नहीं है, अगर आप पूरे टूर्नामेंट की बात करें तो अब तक Sai Kishore 8 मैचेस में 47 विकेट चटका चुके हैं और इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा विकेट चटकाने के मामले में दूसरे नंबर पर हैं। अब इससे पहले Sai Kishore आखिर है कौन, कहां से आते हैं, किस तरह से खेलते हैं? तो देखिए, Tamil Nadu के डोमेस्टिक सर्किट को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप जानते हैं कि Sai Kishore कितना बड़ा नाम है। चाहे आप वहां की जो लीग खेली जाती है उसकी बात करें या फिर आप डोमेस्टिक सर्किट की बात करें, Sai Kishore ने खुद को हमेशा एज एन ऑलराउंडर साबित किया है। अब अगर ipl की बात करें तो वो पिछले 3 सीजन से gujarattitans का हिस्सा हैं और जब पहली बार उन्हें gujarattitans के लिए साल 2022 में खेलने का मौका मिला तो Hardik पांड्या की कैप्टनसी में उन्होंने 5 मैचेस में 6 विकेट चटकाए और सबसे जरूरी बात यह थी कि पूरे टूर्नामेंट में उनका जो इकोनॉमी रेट था वो 8 से भी कम का था। लेकिन इसके बाद भी Sai Kishore को अगले सीजन में खेलने का एक भी मौका नहीं मिला।
लेकिन अब जिस तरह से सेमीफाइनल मुकाबले में Sai Kishore खेल रहे हैं, जिस तरह से Mumbai जैसी स्ट्रॉन्ग टीम के अगेंस्ट Sai Kishore का परफॉर्मेंस देखने को मिला है, अब उम्मीद की जा सकती है कि अगले सीजन में यानी कि आईपीएल 2024 में जब Sai Kishore गुजरात टाइटंस में शुभमन गिल की कप्तानी में खेलेंगे तो उन्हें rashidkhan के साथ खेलने का मौका जरूर मिलेगा। लेकिन Sai Kishore के इस परफॉर्मेंस पर आपकी क्या राय है और क्या आपको लगता है कि जिस तरह से वो इस समय Ranji Trophy में कमाल करते हुए नजर आ रहे हैं, क्या आईपीएल 2024 में भी Sai Kishore का जलवा देखने को मिलेगा? अब इस बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।